दोस्तों नमस्कार, INBCN की खास मुलाकात इस कार्यक्रम में मैं हूं रूपा पंडित। खास मुलाकात इस कार्यक्रम में हम हर सप्ताह अपने स्टूडियो में खास शख्सियतों को आमंत्रित करते हैं और इसी श्रृंखला में साथ ही महिला दिवस को ध्यान में रखते हुए आज हमने अपने स्टूडियो में खास तौर पर आमंत्रित किया है nagpur शहर की फेमस कॉस्मेटोलॉजिस्ट और MD Anagha aesthetics and hair transplant centre की संचालिका Dr Rita Devhare. मैम, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, Dr Rita Devhare मैम के अचीवमेंट्स की लिस्ट तो काफी लंबी है, आइए जानते हैं उनका परिचय उन्हीं की जुबानी। रीता मैम, मैं सबसे पहले जानना चाहूंगी कि आप हमारे दर्शकों को अपना परिचय बताएं।
नमस्कार, मैं Dr Rita Devhare, managing director of Anagha aesthetics and hair transplant centre. और ये हमारा क्लिनिक है देवनगर स्क्वायर में। और वैसे तो मैं वोकहार्ट हॉस्पिटल में भी हूँ एज ए चीफ परफ्यूजनिस्ट, और हमारा और एक, अ, सेंटर है Mugdha E C P and heart care centre, जो मैं और मेरे हस्बैंड हम दोनों चलाते हैं।
जी मैम, जैसे कि आपने कहा कि Anagha aesthetics and hair transplant centre जो है वो एक अलग पार्ट हो गया और आप nagpur शहर के फेमस वोकहार्ट हॉस्पिटल में भी वर्क करती हैं, तो इस हॉस्पिटल में आपका वर्क क्या है?
हम्म। हाँ। हाँ। और हॉस्पिटल में जैसे एज ए मैं परफ्यूजनिस्ट काम करती हूँ, जैसे हार्ट पे सर्जरी होता है तो हार्ट पे सर्जरी होता है तो उस वक्त हार्ट अपना खुद का काम नहीं कर सकता।
जी। हम्म। हम्म।
हार्ट और लंग जो है, तो हार्ट और लंग का काम जो है वो एक मशीन थ्रू करवाना रहता है, जिसको हार्ट लंग मशीन बोलते हैं।
हम्म।
तो वो जो कुछ काम रहता है वो परफ्यूजनिस्ट करता है, तो वो काम मैं करती हूँ।
जी।
हाँ।
अच्छा, वो वहाँ पर वोकहार्ट हॉस्पिटल में करती हैं।
वोकहार्ट हॉस्पिटल में मैं करती
बात करते हैं आपके क्लिनिक की, तो आपके क्लिनिक में कौन-कौन से वर्क होते हैं?
हूँ। हाँ। अपने क्लिनिक में तो पूरा टोटली डिफरेंट वर्क होता है।
जिस प्रकार से।
जैसे जैसे अपने स्किन है, हेयर है, उसके रिलेटेड जो कुछ भी और ब्यूटी ब्यूटी से जो रिलेटेड रहता है वो, जैसे अगर, अ, पिगमेंटेशन रहा आपको या फिर एक्ने रहा या फिर एक्ने स्कार्स रहे, तो इन सब के, अ, ट्रीटमेंट्स होते हैं।
जी।
जैसे हाइड्रा फेशियल हो गया, वैम्पायर फेशियल हो गया, फोटो फेशियल हो गया, आईपीएल लेजर हो गया, सी ओ टू लेजर हो गया, केमिकल पीलिंग हो गया, तो ओ, अ, जैसे कार्बन पीलिंग हो गया, ये स-, इन ये सब चीज़ें होती है।
हम्म।
वैसे ही, अ, कॉस्मो गायनेकोलॉजी के जैसे वजानल ट्रीटमेंट हो गया, वजानल टाइटनिंग हो गया, इंटीमेट, अ, रिजुवेनेशन हो गया, ये सभी चीज़ें अपने, अ, अनघा एस्थेटिक्स में हो जाती
मैम ये बताइए कि पिलिंग के कैसे, कितने प्रकार होते हैं और पिलिंग का क्या कोई साइड इफेक्ट होता है? क्योंकि हम आमतौर पर पिलिंग की जब बात होती है तो हम जानते हैं कि सिर्फ अपने फेस की एक जो पतली सी लेयर है वही निकाली जाती है, लेकिन उसके बाद जो इफेक्ट्स होता है बॉडी में तो वो किस प्रकार से होता है?
हैं।
जैसे केमिकल पील जो बोलते हैं उसे तो डेड स्किन है जो अपने चेहरे के ऊपर की वो तो निकल ही जाती है, लेकिन उसके साथ साथ एक्सफोलिएशन भी होता है। एक्सफोलिएशन से क्या होता है, अपनी जो नई स्किन बनती है उसमें कोलेजन जो है या फिर फैट लेयर जो है वो बराबर से इवन बनती है अच्छे से।
हम्म,
वो केमिकल पीलिंग के भी डीप पील्स है और सुपरफिशियल पील्स है, जो आप जानते हो और जो बता रहे हो आपके ऊपर की पतली लेयर जो निकलती है वो सुपरफिशियल पील्स में आता है।
हम्म,
सुपरफिशियल पील्स और डीप पील्स में बहुत अंतर है, अपने पास दोनों रहते हैं, लेकिन डीप पील्स उतने सेफ नहीं होते, क्योंकि कभी कभी पील्स करके पेशेंट तो घर चला जाता है, लेकिन पोस्ट ऑफ जो मैनेजमेंट रहता है वो वो अगर पेशेंट ने अच्छे से किया तो ही उसका अच्छे से रिजल्ट आ, आता है।
एग्जैक्टली
वैसे तो हर ट्रीटमेंट के बाद पोस्ट ऑफ मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, लेकिन डीप्स में थोड़ा सा रिस्की रहता है, तो इसलिए superficial peels are very safe.
जी और अच्छा मतलब क्या as compare chemical peeling
Chemical peeling में जो सुपरफिशियल पील्स रहते हैं वो सेफ रहते हैं।
जी जी और कई बार ऐसा होता है कि इसके लिए एक्सपर्ट की भी ज़रूरत होती है, तो ऐसे में आप लोगों के लिए एक रिस्की काम होता है क्योंकि आप जो वर्क करती हैं वो किसी की सुंदरता को निखार भी सकते हैं और बिगाड़ भी सकते हैं, तो कई बार ऐसा मौका आता है, तो कैसे सिचुएशन हैंडल करती हैं आप?
जी हाँ। हम्म। बिगाड़ भी सकते, सही बात है। जैसे देखिए तो जब तक चाहे prevention is better than cure रहता है, तो हम डीप पील्स ज़्यादातर एकदम से डायरेक्टली अप्लाई नहीं करते, पहले step by step step by step करते हैं तो उतना बर्न होने के चांसेस बहुत ज़्यादा कम हो जाते हैं।
क्यों एग्जैक्टली step by step
और ज़्यादातर हम सुपरफिशियल पील्स करते हैं, उसके बाद लेज़र से इस्तेमाल करते हैं जो डीप पील से हम सेफर साइड में जाते हैं। जैसे सी ओ टू लेज़र है उस उसमें है, या फिर डर्मा नीडलिंग है, उसमें भी अच्छे अच्छे रिजल्ट्स है।
जी।
उसके साथ साथ जैसे मैंने अभी कुछ देर बाद पहले बताया था, हाइड्रा फेशियल है, वैम्पायर फेशियल्स है, फोटो फेशियल्स है, इससे भी बहुत सारे अच्छे अच्छे रिजल्ट्स आते हैं।
मतलब ये जो है ये स्किन ट्रीटमेंट के प्रकार हो जी मैम अगर मैं बात करूँ हेयर ट्रांसप्लांट की, तो आजकल हम देखते हैं कि nagpur शहर में भी हेयर ट्रांसप्लांट का क्रेज जो है वो न सिर्फ बड़ों में, अब पहले तो बड़ों में था लेकिन अब बच्चों में भी बहुत क्रेज बढ़ गया है, क्योंकि बहुत सारी चीजें हैं जिसकी वजह से बच्चों के जो बाल है वो जा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं उनको लगता है कि हेयर ट्रांसप्लांट जो है वो एक बहुत अच्छा ऑप्शन हो सकता है हमारे लिए।
स्किन ट्रीटमेंट्स हो गए पूरे। हाँ। हाँ।
तो क्या इसका कोई साइड इफेक्ट हो सकता है?
देखिए, अगर हेयर ट्रांसप्लांट बोलते हैं तो ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव के बीच में अगर किसी का हेयर लॉस होता है तो वो जनरली जेनेटिक होता है, मतलब उनके मामा या फिर चाचा या फिर पापा इनकी तरफ से आता है उनको बाल्टनेस, जैसे आगे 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 से उनकी हेयर लाइन जो जाती है या फिर जैसे तो हेयर लॉस जो होता है, तो कैसा है फिर भी 25 या 27 तक हम उनको बचाने की कोशिश करते हैं या फिर रिगेन करने की कोशिश करते हैं।
हम्म, अच्छा। हम्म, हम्म।
जैसे पीआरपी ट्रीटमेंट्स हो गए, मेसोथेरेपी हो गया, डर्मा रोलर हो गया, ये सब चीज़ों से उनकी पहले हम रिगेन करने के लिए कोशिश करते हैं। अगर उनका रिगेन भी आ जाता है, अगर 26 27 तक रहे तो आ ही जाता है, अगर फिर भी ना आए तो ही जाके हम हेयर ट्रांसप्लांट पे जाते हैं।
इफेक्ट्स तो हर चीज में होता है, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि आप जब ट्रांसप्लांट कर लेते हैं तो कई बार पेशेंट को इचिंग होती है, स्कैल्प में कोई प्रॉब्लम होती है, तो क्या पोस्ट ट्रीटमेंट भी आप देते हैं उस पेशेंट को?
इफेक्ट्स हाँ। अगर किसी पेशेंट को ईचिंग है या या फिर बहुत ज़्यादा डैंड्रफ है तो उसके लिए पहले उसका फंगल इन्फेक्शन हम ट्रीट करते हैं, उसके बाद ही हम जाके हेयर ट्रांसप्लांट करते हैं।
हम्म। ओके। हम्म।
और हेयर ट्रांसप्लांट के वैसे भी टू टाइप्स रहते हैं, एक एफ यू ई और एफ यू टी।
अच्छा।
जैसे एफ यू टी में अगर जाते हैं तो हम पीछे से जो एक रहती है वो एक स्ट्रिप निकाल के वहाँ से पूरे फॉलिकल सेपरेट करके फिर लगाते हैं। एफ यू ई में हम जैसे करते हैं तो एफ यू ई में एक्सट्रैक्शन करते हैं, रोबोटिक्स जो मशीन्स रहती है उससे हम एक एक फॉलिकल एक्सट्रैक्ट करके फिर वो ट्रांसप्लांट करते हैं।
हम्म, हम्म। ओके मैम ये बताइए कि ये ट्रीटमेंट के प्रकार कैसे हैं? फॉर, आपने दो प्रकार के ट्रीटमेंट बताया अभी हेयर ट्रांसप्लांट, है ना?
हेयर ट्रांसप्लांट की दो टाइप्स। हाँ।
जी, ये टू टाइप्स बताया। आप मुझे बताइए कि हेयर ट्रांसप्लांट करते समय अगर सपोज ऐसा कभी आपके साथ कोई ऐसी सिचुएशन क्रिएट हुई है जब आपको ऐसा लगा कि नहीं ये बहुत टफ है?
देखिए ऐसा कुछ टफ वाली ऐसा कुछ बात नहीं रहती है, लेकिन हाँ वो बहुत ज़्यादा माइन्यूट रहता है तो उसके लिए माइक्रोस्कोप लगा के उन, उसको करना पड़ता है।
अच्छा।
लेकिन ऐसा टफ वाली चीज़ नहीं रहती या फिर बहुत ज़्यादा सीरियसनेस वाली ऐसा चीज़ नहीं रहती, बस पेन की।
बाद में वापस से बाल आ जाते हैं उस जगह पे, या फिर जो जितना आपने वहां पर लगाया है बस उतना ही रहता है?
देखिए जहाँ से हम स्ट्रिप निकालते हैं वहाँ से स्टेप बाय स्टेप जैसे एज टू एज उसको जैसे सूचरिंग करते हैं तो एक बार एक छोटा सा एक लाइन दिखता है पीछे से, वो भी बालों से ढक जाता है, तो उसका कुछ यही नहीं है।
जी। ओके।
और जैसे एफ यू ई में है जहाँ से बाल निकालते हैं उसके साइड में या फिर आजू बाजू में बहुत सारे बाल रहते हैं, तो उनको ऐसा कुछ दिखता ही नहीं है कि वहां से भी बाल निकाले भी है, ओरिजिनल ही रहता है।
मतलब ओरिजिनल ही लगता है सब।
तो आपकी ही बाल निकाल के आपको ही लगाते हैं, तो उसमें कुछ भी ऐसा डरने वाली या फिर कुछ ऐसे बात नहीं रहती।
क्या बात।
और जैसे एक ये भी मिथ है कि इसके कारण लोग मरते हैं, मैंने एक बार एक बार ऐसे, लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ स्किन का है, स्किन से ही आपका बाल निकाला जा रहा है और स्किन में ही लगाया जा रहा है, अंदर तक आप जा ही नहीं रहे हो।
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये जो कुछ भी डेथ वाला जो किसी के मन में है वो आप निकाल दीजिए, एक सिर्फ और सिर्फ एक वहम है बस।
ये सिर्फ अहम है, वहम ना हो गया। बिल्कुल बिल्कुल।
दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि हेयर ट्रांसप्लांट और स्किन ट्रीटमेंट से रिलेटेड बहुत सारी चीजें जो है वो आप समझ गए होंगे और बहुत सारी चीजें जानने के लिए हम चाहेंगे कि आप personally doctor Rita Devhare ma'am के क्लिनिक में जाइए और वहाँ सारी डिटेल्स में ये सारी चीजों को समझिए। INBCN की खास मुलाकात में वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का, मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। दर्शकों नमस्कार, ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि इस विश्व भर में 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय वुमेन्स डे मनाया जा रहा है। आज हमारे साथ हमारे स्टूडियो में हमने इसी श्रृंखला में आमंत्रित किया है Dr Rita Devhare को। मैम, मैं चाहूँगी कि आप हमारे दर्शकों को महिला सशक्तिकरण के बारे में बताइए। आज भी महिलाएँ जो हैं वो कहीं ना कहीं एजुकेशन के मामले में पीछे हैं, उन्हें इक्वल माना नहीं जा रहा है, तो ऐसे में आपकी राय क्या है?
देखिए, जैसा अ, अभी अगर बोलेंगे कि लेडीज़ और जेंट्स को इक्वली नहीं माना जा रहा है, तो ये बात गलत है, क्योंकि हर अ, बच्ची को बच्ची को तो पढ़ाया जा रहा है। अभी आप बोले शहर में भी बोलो या फिर गाँव में भी बोलो, अप, अपने लड़कियों को पढ़ाया जा रहा है। लेकिन इसमें एक बात आ रही है कि बच्चियों को जैसे दसवीं तक पढ़ने के बाद उनका खुद मन नहीं होता कि पढ़ने का, क्योंकि जैसे गाँव में जाते हैं तो उनको ये मायने रखता है कि हम पहले पैसे कमाएँ या फिर कुछ गाँव में जाए, खेती में जाए या फिर कुछ, तो उनकी मम्मियाँ जैसे कर रही है, कुछ काम कर रही है, खेत में जा रही है या फिर कुछ, तो उनके ऊपर जो ज़िम्मेदारी आ रही है, घर संभालो, ये करो, वो करो, उसके कारण वो कुछ पढ़ नहीं पा रही है।
जी।
तो इसके लिए हमको ही कुछ मतलब उनके सामने उदाहरण रखना पड़ेगा, एग्जाम्पल रखना पड़ेगा कि आप आगे जाओ और कुछ करो, या फिर उनको बताना पड़ेगा कि आप दसवीं होके भी आप कुछ कर सकते हो, या फिर बस इतने पे ही सीमित नहीं रहना है, आपको आगे जाना है। और जैसे अगर शहर में बोलो तो शहर में पढ़ रहे हैं सभी गर्ल्स जो है वो पढ़ ही रही है। अगर कुछ एक बहुत ही स्मॉल पोर्शन एक टेन परसेंट छोड़ा तो अपने यहाँ की गर्ल्स तो पढ़ ही रही है। और सशक्तिकरण का बोलो बोलोगे तो ऐसा हाँ ये बात चीज़ हो रही है कि गर्ल्स को घर भी संभालना पड़ रहा है और बाहर का भी संभालना पड़ रहा है।
इसका सबसे बड़ा उदाहरण तो मैम आप ही है, क्योंकि आज हम जितनी भी वर्किंग वुमेन देखते हैं तो वो अपने घर को और क्लिनिक को या फिर उनका बिजनेस हो, दोनों चीजों को बहुत ही बेहतरीन तरीके से बैलेंस करके चल रही है।
एक तो यही है। जी।
तो एक सबसे बड़ा उदाहरण चूंकि आप हैं, तो आप कैसे मैनेज करती हैं ये दोनों चीजें?
देखिए कैसा है, वो सब चीज़ घर और अगर मेरा क्लिनिक जैसे अगर दोनों एक साथ संभालना है तो ये सब संभालने वाली चीज़ें जो आती है वो शादी के बाद ही आती है, क्योंकि शादी के पहले तो मम्मी पापा और सब लोग हमको संभालते हैं।
बिल्कुल।
तो जैसे जब संभालने वाली बात आती है तो अपने साथ कोई चाहिए रहता है, क्योंकि अपने साथ जब तक कोई नहीं रहता तब तक हम आगे नहीं बढ़ सकते।
जी। बिल्कुल।
तो ऐसा ही है जो मेरे हस्बैंड है डॉक्टर सचिन देवहारे, तो वो मेरे अ, हमेशा साथ में रहते हैं, वो हमेशा मुझे गाइड करते हैं और उसी की तरह मैं चलती हूँ।
बिल्कुल।
जैसे अगर अ, पहले मैं जैसे परफ्यूजनिस्ट हूँ, पिछले दस साल से वोकहार्ट हॉस्पिटल में मैं परफ्यूजनिस्ट हूँ, तो वहाँ पे जैसे मेरी बेटी हुई तो मैंने वन मंथ के अंदर जाना स्टार्ट किया।
अच्छा।
तो ये मैं तभी कर पाई जब मेरे हस्बैंड मेरी बेटी को देख रहे थे, मेरी बेटी को संभाल रहे थे, तभी मैं जा पाई। तो उन्होंने मुझे आगे किया। ऐसे ही हर हर जेंट्स ने, हर एक आदमी ने अपनी वाइफ को, अपनी बहन को, अपनी माँ को भी आप आगे बढ़ने के लिए आप सोच सकते हो, क्योंकि अगर आगे जाना जाना है तो उम्र कोई मायने नहीं रखती।
क्या बात,
अगर आप अपनी माँ को भी अगर आगे ले ले जा सकते हो, अगर उनके कुछ सपने हैं तो वो भी आप पूरे कर सकते
क्या बात। दोस्तों होली का त्योहार है और स्किन ट्रीटमेंट और स्किन के को हेल्दी रखने की बात ना की जाए तो ऐसा तो हो ही नहीं सकता।
हो।
मैम मैं जानना चाहूंगी आपसे कि हमारे स्किन को हेल्दी रखने के लिए क्या उपाय करना चाहिए, खास करके अभी समर सीजन भी आने वाला है, तो ऐसे में अपने स्किन को प्रोटेक्ट करने के लिए आप हमारे दर्शकों को क्या उपाय बताएंगे?
देखिए, अभी जैसे समर आ रहा है और होली का त्योहार अभी शुरू होने वाला है, तो कैसा है ना, अगर हम होली खेलने जा रहे हैं, अगर होली है और होली ना खेले तो कैसा लगेगा? तो होली तो खेलना है, लेकिन हाँ, लेकिन अपनी स्किन को कैसे बचाए? तो स्किन को कैसे बचाना है तो पहले तो आप एक ध्यान में रखिए कि आपको हाइड्रेट करना है, मतलब आपकी इतनी स्किन को मॉइस्चराइज तो करना ही है। मॉइस्चराइजेशन करने के बाद आपको सनस्क्रीन लगाना ही है। उसके बाद जो है, जो आता है तो आप अभी अभी खेलने जा रहे हो तो उसके पहले आप बादाम का तेल है या फिर नारियल का तेल है, अपनी बालों को, अपने चेहरे को और अपने हाथों और पैरों को अच्छी तरह से ऑयलिंग करके ही बाहर निकले।
कैप हेयर्स के लिए कैप तो पहने ही पहने और अपने कानों को ना भूले। वैसे ही अपने लिप्स को लिप बाम जो रहता है वो भी लगा के जाइए। और जो कुछ भी आप कलर्स खेल रहे हो वो हमेशा केमिकल से अच्छा है कि आप ऑर्गेनिक्स जो कुछ भी कलर है वो आप इस्तेमाल कर सकते हो। वैसे ही जैसे आप हाइड्रेट रहो, क्योंकि हम होली में दिन भर इधर से उधर धूप में ही खेलते हैं, धूप में ही जाते हैं, तो थोड़ा सा वाटर इंटेक ज़्यादा लीजिए। तो वाटर इंटेक से आप हाइड्रेट रहेंगे तो आपकी स्किन को ज़्यादा परेशानी नहीं होगी। और जो भी होली खेलने के बाद जो है, जो हम गरम-गरम पानी से निकालने की कोशिश करते हैं, तो गर्म पानी से कलर ना निकालें, आप थोड़ा ठंडा पानी लेके उसको कलर को निकालने की कोशिश कीजिए। और जैसे ही होली बोलते हैं तो होली में इधर से उधर हम जो धूप में जाते हैं तो सनबर्न होने की बहुत सारी बहुत ही ज़्यादा वो ये हो जाता है, चांसेस चांसेस बढ़ जाते हैं।
चांसेस बढ़ जाते
तो चांसेस बढ़ते तो सनबर्न का आप ट्रीटमेंट कीजिए, क्योंकि सनबर्न अगर बढ़ता है तो वो मेलाज्मा में कन्वर्ट हो जाता है। तो इसीलिए पहले सनबर्न को भी ट्रीटमेंट ट्रीट कीजिए ऐसे। और जैसे अगर हम समर में बोलना चाहते हैं तो अभी धूप में निकलने से पहले आपको सनस्क्रीन जैसे है वो तो मस्ट है। जो भी आप फेस वॉश यूज़ कर रहे हो वो अच्छा वाला यूज़ कीजिए। कम से कम तीन बार फेस वॉश कीजिए, तीन बार आपको मॉइस्चराइज़र लगाना है, तीन बार आपको सनस्क्रीन लगाना है। उसके बाद आपको टोनिंग भी करना है अपने स्किन का और नाइट सीरम्स भी यूज़ करने हैं। कपड़े हमेशा हल्के फुल्के पहनने हैं, कम से कम आठ से दस ग्लास तो आपको पानी पीना ही पीना है। और ऐसे ही अगर आप धूप में जाते हैं तो एक से चार बजे का बजे की जो धूप है वो धूप से बचे रहने की कोशिश कीजिए, बस इतना ही।
आपने बहुत ही अच्छी चीज बताई। एक समय था जब लोग कहते थे कि हर सफल पुरुष के पीछे एक महिला का हाथ होता है, लेकिन यहाँ पर जो किस्सा है वो पूरा उल्टा है। एक सफल महिला के पीछे उनके पति डॉक्टर सचिन देवहारे का हाथ है। ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है। उम्मीद करते हैं कि बहुत सारे हमारे nagpur शहर में, चूंकि हम बात करते हैं तो बहुत सारे लेडीज हैं जिनमें टैलेंट जो है वो कूट कूट के भरा है। बस जरूरत है उन्हें सही दिशा दिखाने की और उन्हें एक सपोर्ट सिस्टम की। अगर जब तक उन्हें कोई सपोर्ट सिस्टम नहीं मिलेगा तब तक शायद वो अपनी काबिलियत जो है वो साबित नहीं कर पाएगी। दोस्तों, बहुत सारी बातें की है हमने Dr Rita Devhare की, जो कि हमारे nagpur शहर की फेमस कॉस्मेटोलॉजिस्ट और हेयर ट्रांसप्लांट सेंटर की संचालिका है। जाते जाते बस इतना ही। जिम्मेदारी संग नारी भर रही है उड़ान, न कोई शिकायत न कोई थकान। आप सभी को महिला दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। INBCN की खास मुलाकात इस कार्यक्रम में मेरे साथ आज Dr Rita Devhare उपस्थित थी। अब तक के लिए इतना ही। तब तक के लिए आप देखते रहिए INBCN NEWS। नमस्कार।
Audio Jungle.